अब हम करेंगे कक्चा 7 में सामाजी विज्ञान का प्रत्थम मुल्यांगन प्रपत्र का पूरा सॉल्यूशन पूरे अंसर देखते हैं तो चलिए देखते हैं प्रश्ट नमबर एक है विस्तु परियावरन दीवस कब मनाया जाता है अंसर आएगा 5 जून अगला है परियावरन सब्द की उत्तती कौन सी पासा सब्द से होई है अंसर होगा फ्रेंच ब अगला है परियावरन बराबर क्या होता है परी प्लस आवरन ब अगला है परियावरन के घटकों को कितने भागों में बाटा गया है परियावरन के घटकों को तीन भागों में बाटा गया है स अगला है क्रोड की सवस्ता में मौजूद है क्रोड ठो सवस्ता में मौजूद है ब अगला है इस्थल मंडल का दूसरा नाम बताईए इस्थल मंडल का दूसरा नाम है परपटी अगला है पृत्वी की तरजिया कितनी होती है पृत्वी की तरजिया होती है 6,370 ब अगला है आगने शेल होते हैं क्या होते हैं आगने शेल कठोर और रवेदार ब अगला है निन में से कौन सा एक चठान का परकार नहीं है तो नव्वे का क्या हो जाएगा द, मैंटल चट्टाने अगला है, दस्वा पिगला हुआ मैंगमा पर्त्वी की क्रष्ट के अंदर घहराई तक ठंड हो जाती है इस परकार बनी ठोस चट्टानों को क्या कहते हैं, वे क्या कहलाती है दस्वे का उत्तर हो जाएगा अंतनिर्मित आगने चट्टाने, अगला है पर्त्वी की सबसे पतली परत कौन सी है, पर्त्वी की सबसे पतली परत है क्रष्ट ब, अगला है जब आगने और अफसादी चट्टाने गर्मी और दवाप के प्रभाब में आती हैं तो क्या होता है बारवे का हो जाएगा स कायंतिर चट्टानों बदल जाती है अगला है पिगलेवे मैगमा से बनी चट्टाने क्या होती है पिगलेवे मैगमा से बनी चट्टाने आगने चट्टाने कहलाती है उत्तर हो जाएगा स अगला है चोद्वे का उत्तर होगा ब अनुचेत 15 अगला है नागरिक अधिकार आंदोलन कहां से प्रारम हुआ 15 का उत्तर होगा ब अमेरिका से अगला है समाज के कि छेत्र में समानता इस्थापित करने के लिए लोक तांतर की आबशकता है 16 का उत्तर होगा द उप्रुक सभी में अगला है लोक तंतर किसे बढ़ावा देता है 17 का उत्तर होगा समानता को ब अठारवा प्रश्ण है राष्ट कूत राजवन्स के उद्यक का समय कौन सा था 18 का उत्तर होगा ब सांत्वी सताप्दी अगला है निमली कित में से किस राजवन्स का उद्यक सांत्वी सताप्दी में नहीं हुआ उत्तर होगा समौर्रे अगला है दंती दुर्ग किस राजवन्स का सासक था उत्तर हो जाएगा सर राष्ट कूत तो ये है हमारा कक्छा सात्वी का सामाजी विज्ञान का प्रत्थम मुल्यांकर प्रपत्र का अंसर।